मुख्य मंट्री होगी आदितिनाथ के द्वारा 8 अक्टूबर को महानगर में हुए वर्चुल सिलन नयास के कारियों के समीक्षा महापौर सीताराम जैसवाल ने डूडा नगर निगम एवं आर इएस के अधिकारियों के साथ नगर निगम स्थित महापौर कारियाले में है कि उत्तर प्रदेश के मुख्य मंट्री होगी आदितिनाथ के द्वारा 8 अक्टूबर को जिले के कारियों को जूम एप के माद्यम से वर्चुल सिलन नयास किया गया जिसमें नगर निगम छेतर में साथ काम स्थिक्रित हैं जिनका वर्क ओर्डर जारी किया जा चुका है इसी प्रकाग रामीर अभी इंतरन विवाग आरी एस विवाग द्वारा 93 सड़के हैं उन्होंने बताए कि सुकृत कारे के संबंद में संबंदित अधिकारियों से कारे जल्द से जल्द प्रारंब करने के निर्देश दिये गया है और सभी सुकृत कारे को वर्क ओर्डर ठेके दार को जारी कर दिया गया है तता कुछ कारे प्रारंब हो चुके हैं एवं सेज कारे एक सप्ता के अंदर प्रतेक दसा में प्रारंब कर दिया जाएगा महापरद्वारा सभी अधिकारियों को निर्देशित क्या गया कि जो भी कारे संबंदित विहागा देक्ष कराएंगे उनकी गुर्वत्ता पर विसेज ध्यान देते हुए कारे अतिसीगर पूरे कराएंगे यदि किसी प्रकार के कारे में बाधा उत्पन्य होती है या आवशकता पड़ती है तो ततकाल मुझे अत्वार नगर आयक्त को इस्तिती से ओगत करते हुए जो भी सहता चाहेंगे नगर निगम ततपरता से उस पर सहियो करेगा उन्होंने सभी अधिकारियों को निर्देश दिया कि आगामी दिसहरा एवं दिपाली पर्व को ध्यान में रखते हुए मार्गों के निर्मार में ऐसी विवस्ता सुनिश्चित करें जिसमें आम जिन्मानस को असुवधान ना हो यदि किसी मार्ग के निर्मार कारे है तो बेरिकेटिंग आदि की चाती है तो उसका पूर्वे में सूचना समचार पत्र के माध्यम से मार्ग डाइवर्जन का कारेकरम बना कर जन्मानस को अउगत कराएंगे बैचक में नगर आयुक्त अंजिनी कुमार सिंग उपसभाबती अजैराय मुख्या भियंता सुरेश चंद परियोजना डूडा अधिकारी विकास सिंग उपस्तित रहें इस संबन्द्य गुरकपुर नियुस से बात करते वे महापॉर सीताराम जैस्वाल ने कहा आज सर बैठक को यह किस अंदर में की गुझा आज टूडा आरियस और नगर निकम कर्कारियों से मुख्यमंत्य जी के दिसार नदेश के अंसार एक बैठक बुलाई गई है और उसमें जो मुख्यमंत्य जी ने पिछले दिनों रूडा और आरियस की कामों को सुकृति पजान कि थी उसमें कती लाने के लिए अजिकारियों ने बताया है रूडा के अजिकारियों ने बताया है कि जितने भी काम सुकृत हुए हैं वो हमारे काम सत परतिसार प्रारम कर दिये गए हैं और जल से जल पूरा हो जाएगे. R.E.S. के अधिकारिकों ने बताया कि अभी काम तीन दिंक के अंदर प्रारंब कर दिये जाएंगे. कुछ काम प्रारंब हुई भी है मैंने उनसे उनको निर्देशित किया है कि आप जल से जल जितने भी काम से किर्थ हुए हैं, आगे के तेवारों को ध्यान में रखते हुए, उसको फुरा कराएं और साथ ही साथ मैंने भी कहा है कि जितने भी ठेकदारों को वरकाउट आप जारी कर चुके हैं तो उन्होंने बता है कि सभी को वरकाउट जारी कर दिया गया है मैंने उनसे कहा है कि जल से जल उन्ठेखदारों को बुला करके एक काम में तेजी लावें और तेवाल का समय है इसे सिक रहें सिक पुलाख रहें मुताज मत्रीजी का सिदा सिदा में अपिए से